हेलो स्टूडेंट्स, हम आज पहला अध्याय पढ़ेंगे। चैप्टर का नाम है पुलिस के अपराधों की रोकथाम और नियंत्रण में भूमिका और पुलिस का एक परिचय। इस चैप्टर में आप ये जानोगे कि पुलिस के क्या कार्य प्रणाली है और अपराध नियंत्रण में किस तरह कार्य करती है और क्या हम भूमिका निभा सकते हैं। सबसे पहले आप ये जानोगे कि पुलिस है क्या। पुलिस एक एजेंसी अभिकरण है जो देश में कानून व्यवस्था और शांति बनाए रखना और कानून लागू करने का कार्य करती है। अब पुलिस की आवश्यकता क्यों है? सीधी सी बात है कि देश में कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए पुलिस की आवश्यकता है। अब पुलिस में जो सबसे मुख्य कार्य क्या है? पुलिस के मुख्य कार्य है अपराध को रोकथाम और नियंत्रण करना, और दूसरा काम है ट्रैफिक मैनेजमेंट करना और नागरिक के अधिकारों का सम्मान करना, नागरिक अधिकारों की रक्षा करना, ये पुलिस के मुख्य कार्यों में आते हैं। फिर आता है पुलिस के जो अपराधों से पाला पड़ता है मुख्य रूप से, तो अपराध क्या होते हैं? जो कानून की दृष्टि में दंडनीय होते हैं, पनिशेबल होते हैं, वही उसी को हम अपराध कहेंगे। यहाँ ज्यादा गहराई में नहीं जाएंगे, सीधी बात। फिर है अपराध के प्रकार। सामान्य तौर पर दो प्रकार के अपराध होते हैं। एक अपराध हो गया व्यक्ति के विरुद्ध अपराध, एक अपराध हो गया संपत्ति के विरुद्ध अपराध। व्यक्ति के विरुद्ध अपराध हो गया जैसे किसी की हत्या कर देना, गंभीर चोट पहुंचा देना, बलात्कार, ये इस तरह के आएंगे जो व्यक्ति के विरुद्ध अपराध में आएंगे। दूसरे अपराध आते हैं संपत्ति के विरुद्ध अपराध। इसमें आएंगे जैसे चोरी करना, पैसे से रिलेटेड है जो, वो किसमें आएंगे? संपत्ति के विरुद्ध अपराध। फिर अपराध के भी फिर अलग आधार पर हो रहे हैं, पुलिस की प्रक्रिया के आधार पर होते हैं जो अपराध होते हैं वो भी दो प्रकार के होते हैं। एक होता है संज्ञा अपराध और होता है गैर संज्ञा अपराध। संज्ञा अपराध में पुलिस है जो बिना वारंट के गिरफ्तार कर सकती है और गैर संज्ञा अपराध में पुलिस बिना वारंट के गिरफ्तार नहीं कर सकती। और संज्ञा अपराध में उसको एफआईआर की कॉपी देनी होती है और गैर संज्ञा अपराध में दैनिक डायरी की कॉपी देनी होती है। जिसे गैर संज्ञा अपराध में सीआरपीसी धारा 155 के तहत न्यायिक मजिस्ट्रेट के सामने अग्रिम आदेश भी दे सकती है। इसके न्याय न्यायिक मजिस्ट्रेट जो अग्रिम आदेश भी दे सकता है, पुलिस नहीं। इसके लिए सॉरी। आगे बढ़ते हैं हम। फिर आता है पुलिस न्यायिक प्रक्रिया के आधार पर। न्यायिक प्रक्रिया के आधार पर अपराध होते हैं। एक तो जमानती अपराध होता है और एक गैर जमानती अपराध। जमानती अपराध वो होते हैं जिनमें जमानत आसानी से मिल जाती है और गैर जमानती अपराध होते हैं जिनमें जमानत नहीं मिलती। अब आता है बस संपत्ति के विरुद्ध और व्यक्ति के विरुद्ध जो अपराध होते हैं उनकी रोकथाम कैसे की जाए। तो सबसे पहले तो दोनों में थाना स्तर पर कॉमन आएगा, थाना स्तर कॉमन आता है। थाना अपने क्षेत्र का सतत निगरानी करे, रिकॉर्ड को संधारित करे, इससे मॉनिटरिंग अच्छी रहे तो अपराधों को रोका जा सकता है। फिर जो व्यक्ति के विरुद्ध अपराध हैं उसमें कॉमन पॉइंट है जो एक ये है कि विद्यालय और परिवार के स्तर पर शुरू से ही नैतिक शिक्षा बच्चों को इस ढंग से दी जाए कि वो इस तरह के अपराधों में लिप्त नहीं हो।
व्यक्ति के विरुद्ध अपराध में एक तो स्थानीय समिति समितियाँ हों जो अपराधों को रोके और एक सामुदायिक स्तर पर गाँव और शहरों में, मोहल्लों में मध्यस्थता और परामर्श के द्वारा अपराधों को रोका जा सकता है। अब है संपत्ति के विरुद्ध अपराधों में एक रोकने का तरीका यह है कि जो युवा वर्ग है, जो संपत्ति के अपराध करता है, उनको रचनात्मक कार्यों में लगा दिया जाए, जिसमें क्योंकि सही जगह ऊर्जा लगे, इससे अपराधों में कमी आएगी। और SPC के कैडेट्स, इसके अलावा आप है जो इसमें पुलिस की सामान्य भूमिका है, उसमें मुख्य कार्य तो अपराधों को रोकना और आमजन में सुरक्षा की भावना विकसित करना। जैसे आपने अब थाने में गए होंगे, आपने देखा होगा आमजन में विश्वास, अपराधियों में डर और आपदा के समय भी काम करते हैं और कोई कंप्लेंट करता है उसकी शिकायत का निवारण का कार्य पुलिस का सामान्य कार्य है। सामाजिक ज़िम्मेदारी यह है कि भाई जो बच्चे हैं उनका अच्छा व्यवहार करे, सीनियर सिटीजन है उनकी अच्छा व्यवहार हो, महिलाओं के प्रति संवेदना हो, पुलिस इनमें महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकती है। कहीं एक्सीडेंट हो गया उसको तुरंत अस्पताल पहुँचाने की ज़िम्मेदारी का निर्वहन कर सकती है। इस तरह पुलिस की ये सामाजिक ज़िम्मेदारी बनती है। कहीं पर दो वर्ग समुदाय राजनीति हो, वहाँ निष्पक्षता से कार्य करे, ये पुलिस की सामाजिक जिम्मेदारियों के तहत आएगा। अभी पुलिस के में जो आपकी गतिविधियों में हम पढ़ा रहे हैं, जो दो तरह की कक्षाएँ होंगी, आउटडोर, इंडोर। आउटडोर तो वो होती है जो प्रायोगिक हो, जैसे हम आपको पुलिस थाने में ले जाएँ और रिकॉर्ड कैसे संधारित करते हैं, जेल जो कारागृह है वो किस तरह का है वहाँ पर दिखाएँ, और इसके अलावा जैसे तहसीलदार और एसडीएम किस तरह कार्रवाई करते हैं वो प्रैक्टिकली यानी प्रायोगिक तौर पर दिखाएँ, वो आउटडोर गतिविधियों में आएगा। इसके अलावा आपका जो शारीरिक प्रशिक्षण होता है वो भी आउटडोर गतिविधि में आएगा। इंडोर में जैसे हम क्या भूमिका निभा सकते हैं, पुलिस सामाजिक बदलाव क्या ला सकती है, सैद्धांतिक बातें बताना, ये इंडोर कक्षाओं में होगा। इस तरह इस चैप्टर में आपका जो बताने का उद्देश्य है इसमें यह है कि भाई पुलिस है जो उसकी छवि है जो मित्रवत हो, पुलिस की छवि आधुनिक हो, पूर्वाग्रह से ग्रसित नहीं हो, और उसकी जो पुलिस विभाग में नए नवाचार और इनके बारे में भी आपको जानकारी हो।